राजस्तान की उपमुख्य मंत्री दिया कुमारी ने कॉंग्रेस पर कड़ा हमला बोलते हुए आरोप लगाया है कि पार्टी की मानसिक्ता महिला विरोधी है। चब्दों का उप्योग कर रहे हैं। उन्होंने कहा कि महिला को बड़ापत देने पर कॉंग्रेस परेशान हो जाती है। जब इनकी पार्टी सर्ता में की उस समय भी इन्होंने महिला विरोधी बयान दिये थे, इनके सरकार में इनके जो मंत्री थे, उन्होंने कहा ये तो मर्दों का प्रदेश है, और आज इनके MLA कह रहे हैं कि महिला वित्मंत्री है, बिचारी महिला वित्मंत्री, इसका मतलब आ प्रोब्लम है कि मनिला को आगे नहीं बढ़ना चाहिए मैला को इस तरह की मालसिक्ता है बहुत ही ओची मालसिक्ता दर्शाता है और यह बहुत गलत बयान है और जो साधू की इन्हों इस तरह से बात की है यह भी बहुत गलत बात है हम सब जानते हैं कि कॉंग्रेस पार्टी और इनके सारे जो इनका गड़ बंदन है वो पुरा का पुरा सनातन विरोधी गड़ बंदन है पहले भी इन्होंने सनातन के बारे में हिंदू धर्म के बारे में उल्टी सीधे बयान इनके लीडर्स ने और आज भी उसी दिशा में चल रहे हैं और जन्ता ने देख लिया है कि किस तरह की मानसिक्ता रखती है ये पार्टी और बहुती बहुती गलत का